वेगा बोल्ट बनी हेलमेट का वाइजर कैसा निकालना है बहुत लोगों को यह डाउट था बहुत लोगों ने मेरा ओल्ड वीडियो देखा जो इसका न्यू लॉंच हुआ था अब आपको दिक्कत आ रहे हैं कि उसमें क्लियर वाइजर था भी मेरर वाइजर भी आता है ब् आपको यह वीडियो में बताने वाला हूँ तो बहुत ध्यान से देखिए बहुत सिंबल है बट थोड़ा सा ट्रिक्की है इसका वाइजर कैसा निकालना है सबसे पहले इसका वाइजर आप उपन करो इसमें आप यह बटन देखोगी यहां पर इसको थोड़ा से ऐसा खीच चलो नीचे यह यहां से बाहर आ जाएगा थोड़ा सा एंदेन ये आपको ये दोनों पहले भार निकालना है खीच लो सिंपल है इसमें तीन लोक है वर्ण टू एंड त्री ये तीनों लोक को आपको ध्यान देना है निकालने के लिए मैं आपको आपस बताता हूँ आपको सबसे पहले ये नीचे खीचना है ये लोक खुल गया ये बाहर आ जाएगा थोड़ा ट्रीट करो और बाहर खीचलो दोनों साइड में आपको ऐसे ही करना है हो हो हुआ है सिंपल एकदम सоры निकालने का को जोड नहीं लगाना अराम से निकालना चीए हैं अब वासर लगाना कैसा है अब सबसे पहले इसमें यह गोल वाला जो आप देख रहे हो ना लॉक आप सबसे पहले वाला लॉक इसमें अटका दो वो लॉक अटकाने के बाद में यह दोनों जो है वो वाइजर ओपन पोजिशन में होना चीए बंद पोजिशन में नहीं होना चीए इसको नीचे करके आगे वाला अठकाना है यहाँ पर नीचे करना है लॉक एंड इसको अंदर आपको दबा देना है कि नाटक करेगा थोड़ा कि यह लग गया आपका लग चुका है तो मैं आपको फिर से बताता हूं अब वापस से देखिए अब हेल्मेट को हमेशा ऐसा सामने पोजिशन में रखी है आपको ऐसा नहीं रखना इसमें आपको समझ वें आएगा आपको खीचना कैसा है किलमेट का यह वाइजर है इसमें आपको यह वाला लगाने आप लगा सकते हो इसमें थोड़ा सा दिकत होगा आपको लगाने के लिए क्योंकि इसमें आपको लॉक दिखेंगे नहीं तो आप थोड़ा सा इसमें प्रैक्टिस कर लेना वाइट में ने तो बुबाल का अंदर दबा दो ठीक है तीनो लॉक लग गए दूसरे साइड में भी यही करना है पहले की अटका दो कि इसको नीचे कर दो यह लग गया सिंपल इतना तो सिंपल है लगाने के लिए आपको नहीं आता है अब आप सीख गए तो इतना सिंपल था है रगाने के लिए थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है अगर आप फर्स टाइम कर रहे हो तो अगर आपको नहीं जाव रहे तो आप किसी नियरबा स्टोर के पास जाओ किसी हलमें स्टोर के पास में जाओ वो आपको समझा देंगे कि कैसा करना है कैसा निकालन है वो आपको चेंज करवा देंगे एंड अगर आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो मैं हमेशा रहूंगा आपको हिल्थ करने के लिए तो अगर आपको ये वीडियो इंफोर्मेटीव लगा हो तो नीचे लाइक शेर और सब्सक्राइब पे पको